देखिए, सबसे पहले तो धन्यवाद। और मैं जो ये सिनेरियो टोटल बन के नजर आया है, इसमें सबसे पहला जो मुझे इसका फीडबैक जो मैं अपने तरफ से देना चाहूंगा, तीनों स्टेट्स के जो सीएम बनाए गए हैं, इसमें जो पहला मैसेज मैं ये देखता हूं कि जो बीजेपी पे बनिया बामनों की पार्टी का जो आरोप हमेशा लगता रहा है, उसे पूरी तरीके से इसमें धोया गया है एक तो, जिस तरीके से ये बनाया गया है। और ये जो जातीय जनगणना वाला जो बुलबुला था, उसकी पूरी तरह से हवा निकली है इससे। पहला तो ये हुआ कि modi जी ने अपने चेहरे पर तीनों राज्यों का चुनाव लड़ा, जीत कर दिखा दिया।
अरे वाह! हम्म।
और फिर सबको, जैसे आपने कहा है कि साहब किसी को अंदाजा ही नहीं हो रहा था कि कौन सीएम बनेगा, अनएक्सपेक्टेड रूप से बिल्कुल नए चेहरों को तरजीह देते हुए ये साबित कर दिया कि भाई 2024 में भी मैं अपने कंधों पर चुनाव लड़ूंगा। जैसे कहते हैं ना कि सबको जो जितने छत्रप मजबूत होते हैं तो उतना ही बड़ा नेतृत्व मजबूत होता है, लेकिन उन्होंने कह दिया कि नहीं, मुझे तो बड़े छत्रप और मुझे इसकी जरूरत नहीं है। अब उन्होंने जो है वो कहते हैं ना कि नेट प्रैक्टिस कर ली है, मैं मैच खेलने के लिए तैयार हूं।
हम्म।
उन्होंने अपना सब, देखिए पिछली बार गलती हुई थी बीजेपी से, तीनों राज्यों में जिस तरीके से बीजेपी हारी थी, और उससे पहले जब तीनों राज्यों में इनकी सरकार बनी थी, इन्हीं तीनों राज्यों में, उस समय कास्ट समीकरण बढ़िया तरीके से ये सेटल नहीं हो पाए थे।
हम्म। जी।
छत्तीसगढ़ में जो आदिवासी हैं वो उन, उनकी जो इच्छाएं थी वो पूरी नहीं हुई थी।
हम्म।
शिवराज सिंह चौहान वाले में भी इसी तरह की काफी चीजें थी जो जातीय समीकरण, देखिए कोई कुछ भी कहता रहे, लेकिन हम हिंदुत्व की बात करें, किसी भी चीज की बात करें, लेकिन जब चुनावी राजनीति आती है तो उसमें जातीय समीकरण बहुत अहम हो जाते हैं। और ये छोटा चुनाव है, लोकसभा चुनाव में इसकी इतनी वैल्यू ना हो, लेकिन विधानसभा चुनाव में जातीय समीकरणों का बड़ा महत्वपूर्ण रोल होता है।
हम्म।
अगर किसी लोग, अगर किसी विधानसभा क्षेत्र में सैनी बिरादरी के दस हजार भी वोट हैं तो कई बार उन्हें भी टिकट देना पड़ता है, जबकि पार्टी जानती है कि ये प्रत्याशी हारेगा, लेकिन चूंकि उस जिले की बाकी पांच सीटों पर दूसरी बिरादरियों को टिकट दिया गया है, तो एक टिकट हारने के लिए भी दिया जाता है, लोगों को ये मैसेज देने के लिए कि ठीक है, हमने इस सीट पर एक सैनी बिरादरी को दे दिया है, तो बाकी, बाकी सीटों पर जो दस दस पंद्रह पंद्रह हजार सैनियों के वोट हैं वो तो हमें मिलेंगे।
बिल्कुल। हम्म। हम्म। हाँ।
तो हाँ, तो ये मुझे लगता है कि पिछली बार गलतियां हुई थी और इस बार जो है ये सब गलतियां सुधारी भी गई हैं। हालांकि कुछ अनएक्सपेक्टेड सा नाम लगा मुझे, जैसे कि आज राजस्थान में भजन लाल शर्मा का नाम आया है, मैं तो जानता नहीं कौन है, और एकदम बार के एमएलए हैं।
पहली बार के, पहली बार ही एमएलए बने हैं।
हाँ, वो कहते हैं ना कि जैसे कि जैसे अभी सूर्य कुमार यादव को कप्तानी सौंप दी गई है, हार्दिक पांड्या घायल हो गए तो तो जो अभी अपनी टीम में अपनी जगह फाइनल नहीं कर पा रहे, वो उन्हें आप कप्तानी सौंप दे। सूर्य कुमार यादव कभी अंदर हैं कभी बाहर हैं, उनका सूर्य कुमार यादव तो खेलते ही नहीं है।
हुँ।
अगर हार्दिक पांड्या घायल घायल ना हुए तो वर्ल्ड कप में नंबर नहीं आ रहा था उनका, खेलने का, बेंच पर बैठे हुए थे। तो परिस्थितियां इस तरह की बन रही थी। और मेरा मानना है कि जो बाकी मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ का जो समीकरण बनाया है modi जी ने, उसे तो मैं ठीक मानता हूं, लेकिन मुझे लगता है कि राजस्थान वाले में अभी भी थोड़ी सी गड़बड़ हुई है। यहाँ पे ब्राह्मण फेस को आपने सीएम बनाया है, लेकिन जैसे कि शोर मचा हुआ था कि साहब राजपूत, गुर्जर, वो क्या नाम, जाट जो दस परसेंट के करीब है वहां पर, तो इन सब का जो रिप्रेजेंटेशन है उस वो अगर दो डिप्टी सीएम बनाने थे तो एक रिप्रेजेंटेशन जाट या गुर्जर को दे देते, क्योंकि राजपूत राजपूत तो लंबे समय से बीजेपी को डोमिनेट वहां पे कर ही रहे हैं।
ठीक है। हाँ। हुँ। हाँ। जी, जी।
तो एक एक हो सकता था इसमें, या स्पीकर की पोस्ट दे देते। हाँ बिल्कुल बिल्कुल सही बात कही शिवराज सिंह चौहान ने।
जी।
और शिवराज सिंह चौहान का मुझे लग रहा है कि देखिए लोग दो तरह के मैसेज दे रहे हैं, जितना अपना बताया आपने लेफ्ट लिबरल मीडिया है अपना सारा का सारा, ये सब वामपंथी जो हैं ये शिवराज सिंह चौहान को शहीद दिखाने की कोशिश कर रहे हैं। देखना आप, शिवराज सिंह चौहान लोकसभा का चुनाव लड़ेंगे। अब देखिए मुख्यमंत्री तो बन गए दूसरे, मोहन यादव बन गए।
हुँ।
अब ये कोई ऐसा तो होगा नहीं कि शिवराज सिंह चौहान जैसे पद सीनियर आदमी कैबिनेट मंत्री बने,
हाँ।
या नहीं, डिप्टी सीएम तो बने नहीं, वो देवेंद्र फडणवीस वाला भी फार्मूला यहां नहीं चला, तो वो बनने की कोई संभावना थी, वो चलना भी नहीं था।
नहीं, वो तो चलना भी नहीं था।
उस उनसे देवेंद्र फडणवीस के मुकाबले बहुत सीनियर आदमी है। और देखिए उस हिसाब से ये उस खांचे में भी फिट नहीं बैठते कि इन्हें vasundhara की तरह रिटायरमेंट में डाल दिया जाए। सेवेंटी प्लस वालों में सिक्सटी फोर ईयर्स के हैं, उतनी उम्र भी नहीं है इनकी, फिजिकली फिट है, कोई बीमार नहीं है, कुछ नहीं है।
हुँ।
ऐसा नहीं है कि नीतीश की तरह शॉर्ट टर्म मेमोरी लॉस हो गया हो कि कुछ का कुछ बहकी बहकी बातें करने लगे हों, उस हिसाब से भी ठीक है, प्रशासनिक क्षमताएं बढ़िया हैं। हो सकता है नरेंद्र modi इनका केंद्र में इस्तेमाल करें, और अभी हो सकता है नरेंद्र सिंह तोमर की जगह कृषि मंत्री बना दें इनको, क्या कहा जा सकता है, अभी तो तीन महीने हैं चुनाव में।
बिल्कुल। मुझे नहीं
हाँ नहीं, मैं जैसे मैं यही बात आपसे कहना चाह रहा था कि शिवराज सिंह चौहान के बारे में तो मुझे लगता है कि कुछ ना कुछ भूमिका निश्चित रूप से सोची गई होगी। देखिए रमन सिंह को स्पीकर बना दिया वहां छत्तीसगढ़ में, तो उनका तो आगे का रास्ता बंद, छत्तीसगढ़ तक ही सीमित रहना है।
जी।
vasundhara का तो जो हिसाब किताब ये है कि vasundhara को अगर लाना होगा सेंटर में तो उनके सामने क्या शर्त होगी?
बिल्कुल। हुँ।
सबसे पहली शर्त तो ये होगी कि या तो खुद लड़ लो या फिर बेटे को लड़ा लो।
ठीक बात।
अब vasundhara के सामने जब बेटे, फिर तो एक टिकट तो एक ही मिलेगा, दोनों को तो मिलेगा नहीं, बहुत मुश्किल लग रहा है।
मंत्री तो एक ही बनना है। हुँ।
हालाँकि संभव है, जब मेनका गांधी वरुण गांधी को मिल सकता है, इन्हें भी मिल सकता है, लेकिन मुझे लगता है कि vasundhara को लेकर जिस तरीके से पार्टी मन बना चुकी है, उसमें यही सवाल रहेगा कि या तो आप बन जाओ या अपने बेटे को, जैसे येदियुरप्पा को कहा गया। येदियुरप्पा से ज्यादा बड़ी तो मास लीडर है नहीं vasundhara, उन, उन्हें चुनाव नहीं लड़ने दिया गया, उन्होंने बेटे को लड़वाया अपने चुनाव, तो हो सकता है।
नहीं, नहीं। तो क्या लेकिन
लेकिन शिवराज सिंह चौहान का मुझे लगता है कि कुछ ना कुछ एडजस्टमेंट होगा। ये गलत मैसेज देने की कोशिश कर रहे हैं और जो ये विरोधी टाइप का मीडिया है, हाँ ये अच्छा, ये जो जिन्हें आज शिवराज सिंह चौहान से सहानुभूति हो रही है, अभी चुनाव होने से पहले तक वही शिवराज सिंह चौहान का मजाक उड़ा रहे थे, कह रहे थे कि बताइए बेचारा कैसा चीफ मिनिस्टर है, लिस्ट जारी हो रही है, लिस्ट में चीफ मिनिस्टर का ही नाम नहीं है।
ये वामपंथी मीडिया एक्टिव हुआ है वामपंथी मीडिया एक्टिव हो गया है।
जब बीजेपी की पहली लिस्ट आई थी मध्य प्रदेश की, कि उसमें लिस्ट में नाम ही नहीं है, इनका मजाक उड़ाया जा रहा था।
हुँ। बिल्कुल, बिल्कुल, मुझे याद है।
और ये कहा जा रहा था कि कमलनाथ ने सब कुछ ठीक कर दिया है, धीरेन्द्र शास्त्री भी कमलनाथ ले आए हैं, सारा माहौल बना लिया है और कमलनाथ को खुली छूट दे दी है केंद्रीय नेतृत्व ने। देखो क्या हुआ, उसका नतीजा क्या हुआ।
बिल्कुल।
तो फार्मूला सही था, modi तेरी, modi तुझसे बैर नहीं है, vasundhara तेरी खैर नहीं, ये तो सही रहा। vasundhara को 2018 में हरा दिया, 2019 में modi को जिता दिया, 25 की 25 सीट दे दी। तो वहाँ की जनता ने तो अपना स्पष्ट मैंडेट दिया था पिछली बार कि vasundhara हमें पसंद नहीं है।
हुँ।
उनका व्यवहार, उनकी जो जिस तरीके की उनकी बॉडी लैंग्वेज है, जिस तरह से उन्होंने प्रशासनिक कार्य किए, और वो तो कायदे से लोग तो उन्हें कहते हैं कि वो सेकुलर बीजेपी लीडर थी, वो सेकुलर भी नहीं थी, वो तो बिल्कुल एकदम मुस्लिम परस्त थी।
हुँ। हुँ।
उनकी उनकी सरकार में सबसे मजबूत मंत्री तो यूनुस खान था, जो अभी बागी होके जीता है, जिसे उन्होंने निर्दलीय लड़ाया।
हुँ, बिल्कुल। बिल्कुल।
तो हमने हम इसी मुद्दे पे आज चर्चा वो jaipur डायलॉग पे भी हमारी हुई, तो उसमें भी हमने उसमें भी यही उसमें भी यही सवाल रहा मेन रूप से vasundhara को लेकर, vasundhara की भूमि को लेकर।
जी, मैं देख रहा था।
और उसमें दीक्षित जी जो हैं वहाँ jaipur डायलॉग वाले, उनका तो ये मानना था कि देखिए लोकसभा चुनाव आएँगे तो ये शांत नहीं बैठेगी।
जी। हम कस
आपने इसमें दो सवाल पूछे, पहले जवाब दे दूँ मैं vasundhara को लेकर जो आपने शुरू में बात की है कि बैक स्टेपिंग और ये सब जो बातें हो सकती हैं।
जी।
देखिए vasundhara की अब उतनी हैसियत है नहीं, और अगर जिस तरह से मध्य प्रदेश में हुआ है और जिस तरीके से छत्तीसगढ़ राजस्थान में हुआ है, अगर ये कांग्रेस में हुआ होता ना तो कांग्रेस दो हिस्सों में बट गई होती अब तक, राजस्थान में भी और मध्य प्रदेश में भी।
ओके। बिल्कुल।
ये वो बीजेपी है नहीं।
बिल्कुल।
आपने जब से modi और शाह का जो आया है, जो दौर चला है जब से बीजेपी का, आपने कहीं देखा है कि किसी राज्य में कोई बागी हुआ हो, अलग पार्टी बनाई हो या पार्टी में से निकल के दूसरे, कोई बड़ा लीडर बताइए जिसने पार्टी छोड़ के उधर गया हो बीजेपी का हार्डकोर, जैसे कभी कल्याण सिंह, उमा भारती, इन सब लोगों ने भी बीजेपी छोड़ दी थी एक समय।
हम्म।
लेकिन क्या modi के दौर में क्या है संभव ऐसा?
बिल्कुल बिल्कुल।
और फिर अगर वो ऐसा कर, अगर वो ऐसा करता भी है तो फिर समझिए वो वो अपने पैरों पे कुल्हाड़ी मार रहा है।
नहीं, वो तो हो भी नहीं रहा है।
तो vasundhara raje अगर उन्हें अकल होगी तो वो ध्यान से अपना काम करेंगी।
हम्म।
और आपने जो नेक्स्ट जनरेशन की बात कही है, ये बात इसमें बहुत महत्वपूर्ण है, आपने जिसका डिटेल दे भी दी कि बीजेपी ने अपने जो हार्डकोर पुराने जमीन से जुड़े हुए कैडर है, जो आरएसएस से आते हैं या फिर एबीवीपी की बैकग्राउंड से आते हैं, तीनों स्टेट्स में उनको वैल्यू किया गया है।
हम्म।
वरना अभी कुछ लोगों के बीच में तो ये धारणा थी कि भाई इन सब चीजों को दरकिनार करके हमेशा जात पात बिरादरी इन सबको वैल्यू दी जाती है। कई बार दूसरी पार्टियों से आए हुए लोगों को भी वैल्यू दी गई है, जैसे हेमंत बिस्वा शर्मा बन गए वहां से।
हम्म।
तो उस तरह की मिसाल यहाँ पर पेश नहीं की।
हम्म।
हाँ, लेकिन इसमें मुझे एक चीज ने बड़ा चौंकाया कि तीनों राज्यों में इन्होंने कई सांसदों को चुनाव लड़वाया, 21 सांसद लड़े थे, 22 कितने, उनमें से 11 जीते हैं शायद 12। तो इतने सांसदों को चुनाव लड़वाया विधानसभा का, एक को भी सीएम नहीं बनाया किसी भी स्टेट का।
हम्म। बिल्कुल।
और सबसे ज्यादा बड़ा इनाम अगर किसी को कह सकते हैं कि एक ये राजकुमारी दिया है जो डिप्टी सीएम बनी है, बाकी ये नरेंद्र सिंह तोमर वहां स्पीकर बने हैं, बाकी का तो कुछ नंबर ही नहीं आया। अब राज्यवर्धन राठौड़ मुझे लगता है कैबिनेट मिनिस्टर वगैरह भले ही बन जाए, लेकिन इन सबको मुझे लगता है कि बीजेपी की जो चुनाव पूर्व की जो नीति थी उसका एक पार्ट था कि इन बड़े नेताओं को, सेंटर के लीडर्स को यहाँ पे चुनाव लड़वाया जाए, क्योंकि बीजेपी को आशंका थी कि शायद नतीजे मध्य प्रदेश में और राजस्थान में और छत्तीसगढ़ में तो कम से कम उनके हिसाब से नहीं आ रहे।
हम्म। हम्म।
राजस्थान को लेकर तो सब श्योर थे, तो छत्तीसगढ़ में और मध्य प्रदेश में इन्हें लग रहा था कि अगर बड़े-बड़े जो तुर्रम खां हैं उन्हें चुनाव नहीं लड़ाया तो हो सकता है सरकार ना बने।
बिल्कुल।
लेकिन जैसे ही सरकार इस एब्सोल्यूट मेजोरिटी आई दोनों स्टेट्स में, उसमें एकदम इन सांसदों का पत्ता ही काट दिया, फिर उस पर फोकस कर दिया कि साहब लोकल लीडरशिप को बढ़ाया जाए, जो अपना मूल कैडर है उसे प्रमोट किया जाए।
हम्म।
तो मुझे लगता है कि यहाँ बीजेपी की जो एक जो टैक्टिक्स थी वो चुनाव पहले, चुनाव से पहले और थी जो फीडबैक था, लेकिन नतीजे आने के बाद उसे बदला गया है और इसी में एक सप्ताह लगा है ये पूरा।
चुनाव के हम्म। हम्म। पार्टियां
शेड्यूल्ड उल्टी तरफ से शुरू करूंगा, शेड्यूल्ड ट्राइब्स वाला का तो फायदा बीजेपी को मिलेगा झारखंड में और पश्चिम बंगाल में।
हुँ, ठीक।
वहाँ इसका फ़ायदा मिलेगा, ठीक है?
जी।
और आपने कही ब्राह्मण वाली बात, यूपी में तो डिप्टी सीएम ब्राह्मण है ब्रजेश पाठक, यूपी में तो कोई ऐसा बड़ा इशू है नहीं इसका।
नहीं, वो तो है। हाँ, हाँ।
वो तो एक लॉबी विशेष थी जिन्होंने चुनाव से पहले प्रचार छेड़ा था, क्योंकि दिनेश शर्मा भी डिप्टी सीएम थे, वो योगी आदित्यनाथ के खिलाफ एक बहुत बड़ा लेवल पे मीडिया की मदद से एक बड़ा कैंपेन चलाया गया था कि किसी तरह से योगी आदित्यनाथ को हिट किया जाए, क्योंकि उससे पहले किसान आंदोलन के समय उत्तर प्रदेश में बीजेपी बड़ी मुश्किल में फंसी थी।
हाँ जी। हुँ, हुँ। हुँ। जी।
तो वो उस समय कैंपेन चलाई गई थी ब्राह्मणों को लेकर, और उसमें जो है मायावती, अखिलेश यादव, इन सब का भी हाथ था उस कैंपेन में, क्योंकि उस समय जो है अखिलेश यादव ब्राह्मण सम्मेलन करा रहे थे, मायावती ने सतीश चंद्र मिश्रा को लगा दिया था कि सारे ब्राह्मणों को हमसे जोड़ो।
हुँ। हुँ। बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल। हुँ।
तो उसी मौके का फ़ायदा उठाने की इन सब लोगों ने कोशिश की थी, लेकिन ठीक ठाक हुआ, वहाँ पर बीजेपी बढ़िया मेजोरिटी से जीत के आई और एक और डिप्टी सीएम ब्रजेश पाठक बना दिया, और दूसरी पार्टी से आए हुए, बसपा से आए थे तो ब्रजेश पाठक तो अभी कुछ कुछ साल पहले ही।
हुँ, बिल्कुल, बिल्कुल।
तो ऐसी कोई दिक्कत वाली बात थी नहीं। मुझे लगता है कि मोहन यादव वाला जो मामला हुआ है मध्य प्रदेश का, इसका बीजेपी को कुछ फ़ायदा मिलना चाहिए, भले ही एक दो परसेंट ही सही, लेकिन अगर यादव वोट, खासतौर से जिस इलाके में यादव हैं मध्य प्रदेश के, वो इधर इटावा, मैनपुरी जो मुलायम सिंह यादव की बेल्ट है उससे मिलता हुआ इलाका है उत्तर प्रदेश का।
हुँ। हुँ। जी।
झांसी से इधर शुरू हो जाते हैं जो मध्य प्रदेश का वो बेल्ट पूरे इलाके मिलता है उससे, उसमें यादव ठीक ठाक आबादी में है।
जी।
और मुझे लगता है कि अगर ये, हाँ, उत्तर प्रदेश वाले ही यादव हैं, और अगर ये उधर जाएँगे प्रचार प्रसार करने के लिए तो फायदा हो सकता है।
और ये हैं भी उत्तर प्रदेश के। हुँ।
मेरे ख्याल में सुल्तानपुर के हैं शायद, ये सुल्तानपुर डिस्ट्रिक्ट के हैं।
सुल्तानपुर के हैं, बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल सुल्तानपुर।
हाँ, तो वहाँ पे मिठाइयाँ मिठाइयाँ कल काफी बटी हैं, तो वहाँ पे ये बड़ा फायदा करेंगे।
हुँ।
और देखिए उस, उसका फायदा क्या होगा, उसी बेल्ट में इनकी दो तीन सीटें हैं, ये इनकी डिम्पल यादव वाली और मुलायम सिंह यादव, हाँ हाँ, ये मैनपुरी से बन गई थी ना मुलायम सिंह यादव की जगह जो सीट खाली हुई थी बाई बाई पोल में, तो इस बेल्ट में अगर दो चार पांच परसेंट इन्हें यादव वोट मिल गए तो उसमें भी सेंध लग जाएगी।
कन्नौज कन्नौज। वैसे तो पे कन्नौज पिछली बार भी हारी थी। जी। हाँ, हाँ, ठीक। जी, भाई।
और बाकी बिहार का आप बताओ कि मोहन यादव वहां तेजस्वी के, अब नरेंद्र modi तो ये तो कह ही सकते हैं कि देखिए यहाँ किसी ने यादव को बनाने की हिम्मत नहीं की बिहार में, हमने कम से कम वहाँ तो बना दिया अपना जहाँ हमारी क्षमता थी। उड़ीसा में तो धीरज साहू वाला भी इम्पैक्ट होना चाहिए कुछ, या नहीं?
मैं धीरे मैं अ, धीरज साहू वाला
<laughs> धीरज धीरज साहू का तो सारा धंधा उड़ीसा में है
नहीं, नहीं, वो तो इम्पैक्ट अलग है।
भाई। वो झारखंड, वो जो है झारखंड के कोटे से राज्यसभा का एमपी है धीरज साहू, सारा धंधा शराब की फैक्ट्री सब उड़ीसा में है उसकी।
जी, जी।
वो कांग्रेस वाला मुद्दा नहीं, वो राजनीति में भ्रष्टाचार और भ्रष्टाचारियों का राजनीति में आना, उस वाले खांचे में भी तो modi जी के वो फिट बैठ रहा है। तो अभी देखो, अभी अब कल कल स्पीच सुनो उनकी, अमित शाह जो कल पार्लियामेंट में बोले, उन्होंने कहा कि धीरज साहू के घर से नोट बुल रहे हैं, सारे घमंडिया गठबंधन वाले चुप बैठे हुए, कोई बयान नहीं दे रहा उस पर, ना ममता बनर्जी बोल रही है, ना नीतीश कुमार बोल रहे हैं, कोई भी नहीं बोल रहा है उस पर, सब चुप है।
हाँ, मतलब हाँ।
कहा है उन्होंने तो साफ। तो ये मुद्दा केवल कांग्रेस का नहीं है मुद्दा, पूरे गठबंधन, पूरे इंडिया अलायंस पे उसका प्रहार होगा।
हाँ, मुझे लगता है जी।
नमस्कार।
अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशंस के लिए Bell Icon को प्रेस करें।